तो ये गेमिंग pc build सिर्फ मैंने किया है थर्टी फाइव थाउजेंड में, वो भी आरटीएक्स वाले Graphic cards के साथ। और आप इस पीसी के ऊपर G T five hundred plus FPS के ऊपर खेल सकते हो, वो भी वेरी हाई सेटिंग पर। और फ्री फायर आप वन फिफ्टी प्लस एफपीएस पर खेल सकते हो, बीजीएमआई नाइनटी एफपीएस पर खेल सकते हो। और यही नहीं, आप इस पीसी के ऊपर modern triple A title game आराम से खेल सकते हो, वो भी हाई सेटिंग पर। अगर आप इस पीसी के ऊपर एडिटिंग भी करना चाहते हो तो वो भी आप आराम से कर सकते हो। और ये सब कुछ मैं आपको लाइव वीडियो में करके दिखाऊंगा, तो यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो सबसे पहले मैं आपको इस पीसी का सिस्टम स्पेक्स बता देता हूँ कि इस पीसी के अंदर कौन सा रैम लगा है, कौन सा मदरबोर्ड लगा है, कौन सा प्रोसेसर लगा है, वो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। तो इस पीसी के अंदर जो प्रोसेसर लगा है वो लगा है I three twelve one hundred F और ये क्वाड कोर प्रोसेसर है, जहां पर आपको हाइपर थ्रेडिंग भी देखने को मिलती है। मतलब कि आपको इसके अंदर चार कोर आठ थ्रेड देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं इस प्रोसेसर के फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करूं तो इसके अंदर आपको फोर पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज की मैक्स टर्बो फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। और ये प्रोसेसर केवल L G seventeen hundred socket को सपोर्ट करता है, यानी कि इस प्रोसेसर को चलाने के लिए आपको L G seventeen hundred socket वाले मदरबोर्ड की जरूरत पड़ेगी। और साथ में आपको इंटेल का स्टॉक कूलर भी देखने को मिलता है और ये स्टॉक कूलर इस प्रोसेसर को इनफ कूलिंग प्रोवाइड कर देगा, तो आपको अलग से एयर कूलर बाय करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इस प्रोसेसर का दो वेरिएंट आता है, एक I three twelve one hundred F आता है और एक I three twelve one hundred. और यार दोनों प्रोसेसर में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ। जो I three twelve one hundred F series है उसके अंदर आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलता है, मतलब आपको इस प्रोसेसर के साथ में आपको अलग से Graphic कार्ड यूज करना पड़ेगा, तभी आपका पीसी आपको डिस्प्ले देगा, वरना बिना Graphic कार्ड के आपका पीसी आपको डिस्प्ले नहीं देगा। वही बात करें I three twelve one hundred के बारे में, तो इसके अंदर आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिलता है, जो कि है इंटेल का U H D seven thirty. और इस प्रोसेसर के साथ में आपको अलग से कोई Graphic कार्ड लगाने की जरूरत नहीं है, बिना Graphic कार्ड के ही आपका ये प्रोसेसर आपको डिस्प्ले दे देगा। तो अब बात करते हैं आपको दोनों प्रोसेसर में से कौन सा प्रोसेसर बाय करना चाहिए। तो आपको बाय करना चाहिए I three twelve one hundred F, क्योंकि ये प्रोसेसर ज्यादा सस्ता है और वैल्यू फॉर मनी भी है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना कि आपको अलग से Graphic कार्ड पेयर करना पड़ेगा, तभी आपका पीसी आपको डिस्प्ले देगा, वरना नहीं देगा। तो अब बात कर लेते हैं इस प्रोसेसर के प्राइस के बारे में, ये प्रोसेसर आपको कितने रुपए में मिलेगा। अगर आप इस प्रोसेसर को ऑफलाइन में परचेज करते हो तो ये प्रोसेसर आपको इजिली सात हजार रुपए में मिल जाएगा। वहीं अगर आप इस प्रोसेसर को ऑनलाइन परचेज करते हो तो ये प्रोसेसर आपको आठ हजार रुपए का मिल जाएगा। और ये प्राइस मैं आपको एमडी कंप्यूटर्स का बता रहा हूँ और ये एक ट्रस्टेड वेबसाइट है, आप चाहे तो यहाँ से बाय कर सकते हो। वहीं अगर आप इस प्रोसेसर को अमेज़न से परचेज करना चाहते हो तब वहां पर आपको ये प्रोसेसर बहुत ज्यादा आपको ओवर प्राइस देखने को मिलेगा, जो कि है नाइन थाउजेंड। और मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप आठ हजार से ज्यादा इस प्रोसेसर का पे करो। तो एक बार आप लोग ऑफलाइन मार्केट जरूर चेक कर लेना, वहां पे आपको बहुत सस्ते कंपोनेंट मिल सकते हैं। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट हमारे इस पीसी के अंदर लगा है वो है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड मैंने यूज किया है गीगाबाइट का एस सिक्स टेन मदरबोर्ड, लेकिन ये मदरबोर्ड आपको बिल्कुल भी बाय नहीं करना है। आपको बाय करना है Asus Prime S six ten M E D four motherboard. वही अगर मैं इस मदरबोर्ड के प्राइस के बारे में बात करूं तो ये मदरबोर्ड आपको ऑफलाइन में साढ़े छह हजार रुपए तक मिल जाएगा। वहीं अगर आप इसे ऑनलाइन अमेजॉन से परचेज करते हो तो ये आपको साढ़े सात हजार रुपए तक मिल जाएगा। तो अब मैं आपको इस मदरबोर्ड के फीचर्स के बारे में बता देता हूँ कि इस मदरबोर्ड के अंदर आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है। तो आप इस मदरबोर्ड के अंदर D D R four RAM use कर सकते हो थर्टी टू मेगाहर्ट्ज तक की, और साथ में आपको P C I gen four slot देखने को मिलता है, मतलब आप अपने लेटेस्ट जेन फोर वाले Graphic कार्ड को हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर सकते हो। और साथ में आपको दो एम डॉट टू के स्लॉट देखने को मिलते हैं और दोनों ही एम डॉट टू के slot P C I gen three supported है। प्लस आपको इस मदरबोर्ड का बेटर वी आर एम सेक्शन भी मिल जाता है। वहीं बात करें इस मदरबोर्ड के अंदर आपको कितने डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलते हैं, तो इसके अंदर आपको तीन डिस्प्ले पोर्ट देखने को मिलते हैं, एक H D M पोर्ट, एक वीजीए पोर्ट और एक डीपी पोर्ट। तो अब बात कर लेते हैं इस मदरबोर्ड के ऊपर आपको कौन कौन सा प्रोसेसर यूज़ करना चाहिए। तो आप इस मदरबोर्ड के साथ में यूज़ करना I three twelve one hundred F. वहीं अगर आप आई फाइव जैसा प्रोसेसर यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ करना आई फाइव का ट्वेल्व फोर हंड्रेड एफ। इसके ऊपर आप मत यूज़ करना, नहीं तो आपका प्रोसेसर हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज नहीं होगा। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने इस पीसी के अंदर यूज़ किया वो है रैम। तो रैम मैंने यूज़ किया D D R four RAM, जो कि थर्टी टू मेगाहर्ट्ज पर क्लॉक है, और आपको मिनिमम आपको सोलह जीबी रैम यूज़ करना ही करना है, नहीं तो आपको गेमिंग में परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। अब देखो मैं सिंगल स्टिक सोलह जीबी की रैम इसलिए यूज़ करने को बोल रहा हूँ, इससे आपके मदरबोर्ड का एक रैम स्लॉट खाली रहेगा। तो इन फ्यूचर अगर आपको एक्स्ट्रा रैम की जरूरत पड़ती है तो आप एक और सोलह जीबी की रैम स्टिक ऐड कर सकते हो। तो अब बात करते हैं आपको कौन से कंपनी की रैम स्टिक बाय करनी चाहिए। तो आपको बाय करना चाहिए कॉर्सेर की वेंजेंस एल पी एक्स सोलह जीबी रैम, और ये सबसे बढ़िया रैम कंपनी है, इनकी रैम जल्दी खराब नहीं होती है। वहीं अगर मैं इसके रैम के प्राइस के बारे में बात करूं, अगर आप इस रैम को ऑनलाइन परचेस करते हो अमेजोन से तो ये आपको छत्तीस सौ रुपए तक मिल जाएगा। वहीं अगर आप इस रैम को ऑफलाइन परचेस करते हो तो ये आपको तीन हजार तक देखने को मिल सकता है। एक वेबसाइट है जो हर स्पोर्ट्स प्रेमी के लिए है, जहां वो अपने पसंदीदा खेलों को खेलकर मेगा कैश जीत सकते हैं। क्या आपने कभी सोचा एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जहां आप खेलकर गारंटीड इनाम जीत सकते हैं? अब क्रिकेजा के साथ ऐसा मुमकिन है। आप अपने पसंदीदा खेलों में खेलकर असली पैसे जीत सकते हैं। क्रिकेजा में आप क्रिकेट जैसे खेलों के अलावा फुटबॉल, टेनिस और बहुत कुछ खेल सकते हैं, और साथ में आईपीएल सीजन में खास ऑफर भी होते हैं। सबसे अच्छा क्या है, आप अपने अच्छे गेमिंग स्किल्स का इस्तेमाल करके आसानी से जीत सकते हैं। सिर्फ खेलकर पैसे जीत सकते हैं ये सब कुछ नहीं, आप अपने पसंदीदा स्पोर्ट्स इवेंट्स का लाइव स्ट्रीम भी मुफ्त में देख सकते हैं, वो भी बिना किसी सब्सक्रिप्शन के। जब आप साइन अप करेंगे आपको मुफ्त में spin, joining bonus, referral bonus और रोजाना कैशबैक जैसे अलग अलग प्रमोशन भी मिलेंगे। क्रिकेजा में मिलता है इमीडिएट डिपॉजिट और विड्रॉल के साथ ही twenty four seven customer support भी। ये बिल्कुल गेम चेंजर है। तो फिर इंतजार किस बात का है, मुफ्त में साइन अप करें, अपने पसंदीदा खेलों को खेलें और आज ही क्रिकेजा के साथ जीतना शुरू करें। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपनी स्पेस के अंदर यूज किया वो है एम डॉट टू, लेकिन आपको इस छपरी कंपनी के एम डॉट टू नहीं बाय करना है, तो आपको बाय करना है डब्ल्यू डी ब्लू की एस एन फाइव सेवेंटी, और ये एक N V M E M dot two S S D है। वहीं अगर मैं इसके सिक्वेंशियल रीड स्पीड के बारे में बात करूं तो वो है thirty five hundred megabyte per second, और जो इसकी सिक्वेंशियल राइट स्पीड है वो है three thousand megabyte per second. Even इस N V M E M dot two का टी बी डब्ल्यू भी ज्यादा है। तो अब बात कर लेते हैं आपको कितने जीबी की मिनिमम एस एस डी बाई करनी चाहिए। तो आपको मिनिमम फाइव हंड्रेड जीबी की एस एस डी बाई कर लेनी चाहिए। वहीं अगर मैं W D S N five seventy के प्राइस के बारे में बात करूं, अगर आप इसका फाइव हंड्रेड जीबी वाला वेरिएंट बाय करते हो तो आपको थ्री थाउजेंड में देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसका वन टीबी वाला वेरिएंट बाय करते हो तो वो आपको फोर थाउजेंड में देखने को मिल जाएगा। तो यार फायदा आपका वन टीबी में है, अगर आपके पास पैसा है तो वन टीबी वाला वेरिएंट बाय करना। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट मैंने अपने स्पेस के अंदर यूज किया वो है पावर सप्लाई। तो जो पावर सप्लाई मैंने यूज किया है वो मैंने गीगाबाइट का सिक्स फिफ्टी वाट वाला पावर सप्लाई यूज किया है, जो कि एट्टी प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है। लेकिन आपको फिर भी आपको गीगाबाइट वाला पावर सप्लाई नहीं बाय करना है, तो आपको बाय करना है कूलर मास्टर का फाइव फिफ्टी वाट वाला पावर सप्लाई, जो कि एट्टी प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है, और आपको फाइव फिफ्टी वाट के पावर सप्लाई से नीचे नहीं जाना है। एक बार आपने फाइव फिफ्टी वाट की पावर सप्लाई ले ली तो समझ लो आप फ्यूचर प्रूफ हो चुके हो। वहीं अगर मैं कूलर मास्टर के फाइव फिफ्टी वाट के पावर सप्लाई के प्राइस के बारे में बात करूं तो ये आपको थर्टी एट हंड्रेड रुपीज तक देखने को मिल जाएगा। आप जब भी हमेशा पावर सप्लाई बाय करने जाओ, आप दो ही कंपनी के पावर सप्लाई बाय करना, एक हो गई कॉर्सर, एक हो गई कूलर मास्टर। ये दोनों कंपनी की पावर सप्लाई जल्दी खराब नहीं होती है। तो अब बात करते हैं आपको इस पीसी के अंदर कौन सा ग्राफिक कार्ड पेयर करना चाहिए।
अगर आपके ग्राफिक कार्ड का बजट तेरह से पंद्रह हज़ार रुपए का है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप यूज ग्राफिक कार्ड की तरफ़ जाओ। अब आप में से कई सारे लोग बोलेंगे, भाई, हमें तो पता नहीं कैसे यूज ग्राफिक कार्ड परचेज करते हैं। तो आप उसके लिए चिंता मत करो, मैं उसके लिए ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर दिया हूँ कि कैसे यूज ग्राफिक कार्ड परचेज करते हैं। तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वापस हम लोग बात करते हैं कि तेरह से पंद्रह हज़ार के बीच में आपको कौन सा यूज ग्राफिक कार्ड परचेज करना चाहिए। अगर आपको सिर्फ़ गेमिंग करना है तो आप बाय करो आर एक्स सिक्सटी सिक्स हंड्रेड, वो ग्राफिक कार्ड आपको बारह से तेरह हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएगा। अगर आपको गेमिंग के साथ प्रोडक्टिविटी वाला भी काम करना है तो आप बाय कर लो R T X twenty sixty super, और ये ग्राफिक कार्ड आपके लिए बढ़िया रहेगा क्योंकि इसकी वी रैम भी ज़्यादा है। वहीं अगर हम इस ग्राफिक कार्ड के प्राइस के बारे में बात करूँ तो ये आपको सेकंड हैंड मार्केट में चौदह से पंद्रह हज़ार रुपए के बीच में देखने को मिल जाएगा। तो जो मैं ग्राफिक कार्ड यूज करने वाला अपने पीसी के अंदर वो है आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी, और इसको मैंने सिर्फ़ ग्यारह हज़ार रुपए में परचेज किया है, वो भी वारंटी के साथ में। वहीं अगर मैं इस आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी को कंपेयर करता हूँ आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी से, तो ये उससे भी आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है। अगर मैं आपको रिकमेंड करूँ इन तीनों ग्राफिक कार्ड में से आपको कौन सा ग्राफिक कार्ड परचेज करना चाहिए, तो आप बाय करो R T X twenty sixty super, उसके अंदर आपको एट जीबी वी रैम देखने को मिलती है। अब जो बंदे न्यू ग्राफिक कार्ड अफोर्ड कर सकते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप आर टी एक्स फोर्टी सिक्सटी जैसा ग्राफिक कार्ड पेयर करो। अगर आपका उससे थोड़ा सा कम बजट है तो आप बाय करो आर टी एक्स थर्टी सिक्सटी। तो जो लास्ट कंपोनेंट हम लोग अपने पीसी के अंदर यूज करने वाले वो है कैबिनेट। तो कैबिनेट मैंने यूज किया जेब्रॉन्स का जेब वाला, और ये कैबिनेट मैं उनको ही रिकमेंड करूँगा जो अपने गर्लफ्रेंड के सामने हवाबाजी करना चाहते हैं, क्योंकि यार ये कैबिनेट लुक वाइज तो बहुत फाड़ू है, कोई भी देख के एक ही बार में इससे प्यार हो जाएगा। और ये कैबिनेट मैं उनको रिकमेंड करूँगा जो थोड़ा सा यूनिक दिखना चाहते हो। आप रिक्टेंगुलर और स्क्वायर वाले कैबिनेट से बोर हो चुके हो तो अब तो आप इस कैबिनेट के साथ जा सकते हो। वैसे मेरी माने तो आप नॉर्मल कैबिनेट की तरफ़ जाओ, वो आपके लिए ज्यादा प्रैक्टिकल रहेगा। और ये कैबिनेट मैं बस हवाबाजी के लिए लगाया हूँ जिससे कि ज्यादा व्यूज आए। वहीं अगर हम इस कैबिनेट के प्राइस के बारे में बात करूँ तो ये आपको साढ़े छह हजार रुपये में मिल जाएगा। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप नॉर्मल कैबिनेट बाय करो, वो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। और मैं तीन से चार हजार के बीच में best cabinet buy link description में दे दिया हूँ, आप लोग वहाँ से बाय कर सकते हो। तो अब बात करते हैं ये पीसी टोटल कितने रुपए का बिल्ड हुआ है। अगर आप ये पीसी ऑनलाइन बिल्ड करते हो तो ये पीसी आपको फोर्टी थाउज़ेंड का पड़ जाएगा। वहीं अगर आप इस पीसी को ऑफलाइन बिल्ड करते हो या फिर Gamer's Paradise के शॉप से बाय करते हो तो यही सेम पीसी आप थर्टी फाइव थाउज़ेंड तक बिल्ड कर सकते हो। और ये प्राइस मैं आपको ग्राफिक कार्ड के साथ में बता रहा हूँ, बिना ग्राफिक कार्ड के आपको ये सिस्टम ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड तक पड़ सकता है। तो अब मैं आपको Gamer's Paradise के बारे में बता देता हूँ कैसे आप ये पीसी थर्टी फाइव थाउज़ेंड में बाय कर सकते हो। और इनका एक शॉप भी है दिल्ली में, Gamer's Paradise नाम का, और मैंने इनका शॉप का एड्रेस भी आपको स्क्रीन पर शो कर दे रहा हूँ। तो जो बंदे इस वीडियो को दिल्ली से देख रहे हो तो आप जाके खुद वहाँ से डायरेक्टली आप पीसी बाय कर सकते हो। और जो बंदे इस वीडियो को अदर स्टेट से देख रहे हो तो आप इसको कुरियर करवा सकते हो ऑल इंडिया में कहीं पर भी। पीसी ऑर्डर करने के लिए सिंपली आपको इनके व्हाट्सएप पे आपको मैसेज कर देना है या फिर आप कॉल भी कर सकते हो। और रही बात पेमेंट की, आप चाहे तो अपना पीसी कैश ऑन डिलीवरी पर भी ऑर्डर कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, तभी वो आपका पीसी कुरियर के लिए रेडी करेंगे। और आप चाहे तो डायरेक्टली फुल कैश भी पे कर सकते हो। और मेक श्योर कि आपको अपना प्रॉपर एड्रेस और नाम सब कुछ अच्छे से टाइप करके उनके व्हाट्सएप पर भेज देना है। और हाँ, मैं आपको एक चीज़ तो बताने भूल गया, Gamer's Paradise वालों का एक WhatsApp group भी है जहाँ पर आपको सेकंड हैंड पीसी मिलते हैं, सेकंड हैंड ग्राफिक कार्ड भी मिलते हैं, और वो भी यार बहुत चीप प्राइस में। तो इस ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलना। और जो आपका पीसी वो एक हफ्ते में डिलीवर हो जाएगा आपके घर पे।
A few moments later.
तो अभी हमारा पीसी सक्सेसफुली ऑन हो चुका है। वही बात करूँ इस पीसी के लुक्स के बारे में तो यार बहुत ज्यादा खतरनाक दिख रहा है। आप लोग बताना आप लोग को कैसा लग रहा है ये पीसी का कैबिनेट कमेंट बॉक्स में। तो अब मैं आपको इस पीसी का सिस्टम स्पेक्स चेक करवा देता हूँ, क्योंकि यही एक सच्चे यूट्यूबर की पहचान होती है। तो यहाँ पर आप लोग मेरा सिस्टम स्पेक्स देख सकते हो। तो जो प्रोसेसर मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है वही सेम प्रोसेसर लगा है I three twelve one hundred F और जो रैम लगा है वो एट जीबी रैम लगा है। लेकिन आप लोग जो रैम यूज़ कीजिएगा मिनिमम सोलह जीबी रैम यूज़ करना ही करना है। मेरी तरह गलती मत करना एट जीबी रैम यूज़ करके। वहीं अगर मैं डिस्प्ले के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पर आप लोग मेरा ग्राफिक कार्ड देख सकते हो। तो इसके अंदर लगा है आर टी एक्स ट्वेंटी जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। तो अब हम लोग इस पीसी के ऊपर बेंचमार्क टेस्ट रन करने वाले हैं। तो जो सबसे पहला टेस्ट हम लोगों ने रन किया था, वो था सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री और सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री का स्कोर आपके सामने है। तो इसका जो सिंगल कोर स्कोर है, वो है वन सिक्स वन एट और जो मल्टी कोर स्कोर है, वो है एट फोर फोर सेवन और आप इसके प्रोसेसर के स्कोर को कंपेयर कर सकते हो अदर प्रोसेसर के स्कोर के साथ। इससे आपको पता चलेगा कौन सा प्रोसेसर आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है। तो अब आप लोग इसके ग्राफिक कार्ड का जीपीयू स्कोर देख लो। और ग्राफिक कार्ड का स्कोर चेक करने के लिए मैंने यूज़ किया था थ्री टाइम स्पाई का। और आप इसके ग्राफिक कार्ड के जीपीयू स्कोर को कंपेयर कर सकते हो अदर ग्राफिक कार्ड के जीपीयू स्कोर के साथ। इससे आपको पता चल जाएगा कौन सा ग्राफिक कार्ड आपको बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है। तो अब हम इस पीसी के ऊपर टेस्ट करने वाले हैं एडिटिंग टेस्ट और देखते हैं ये पीसी कैसा परफॉर्मेंस देता है एडिटिंग में। तो मैं एडिटिंग के लिए जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ वो है फिल्मोरा ट्वेल्व और इसके जो टाइमलाइन में जो फुटेज है वो फोर की फुटेज है। और यार फोर के फुटेज होने के बावजूद भी हमें बहुत ज़्यादा स्मूथ टाइमलाइन देखने को मिल रहा है। एक भी बूंद आपको इसका टाइमलाइन लैग होते हुए नहीं दिखेगा। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर एडिटिंग करना चाहते हो तो आप आग बंद करके इस पीसी के साथ जा सकते हो। तो इसके बाद मैंने इस पीसी के ऊपर टेस्ट किया फोटोशॉप और यार फोटोशॉप के भी अंदर आपको एक भी बूंद लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। बिल्कुल बटर के तरीके से आप अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हो। तो अब हम लोग इस पीसी पर गेमिंग टेस्ट करने वाले हैं, जिसका आप लोग कितनी देर से वेट कर रहे हो। तो जो सबसे पहले गेम मैं टेस्ट करने वाला हूँ, वो एक एमुलेटर बेस्ड गेम होने वाला है। अब आप में से कई लोगों ने गेस भी कर लिया होगा कि मैं कौन सा गेम टेस्ट करने वाला हूँ। तो वो गेम है फ्री फायर और इस गेम को मैंने रन किया है अल्ट्रा सेटिंग्स के ऊपर। तो अभी मैंने गेम को रन कर दिया है और स्टार्टिंग में हमें टू हंड्रेड देखने को मिल रहे हैं, वो भी अल्ट्रा सेटिंग्स के ऊपर। सच बताऊँ यार दो सौ देख के मेरा दिल खुश हो गया है। तो अभी नीचे उतरते हैं, फिर देखते हैं हमें कितने एफपीएस देखने को मिलते हैं। और यार नीचे उतरने के बाद भी हमें 150 प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप इस पीसी के ऊपर फ्री फायर की लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो तो वो भी आप आराम से कर सकते हो। अब आप में से कई सारे लोग पूछेंगे, भाई तो कौन से एमुलेटर के ऊपर फ्री फायर रन कर रहा है? तो मैं इसको रन कर रहा हूँ BlueStacks five Android eleven sixty four bit और आप लोग पूछते रहते हो कमेंट बॉक्स में कौन सा एमुलेटर यूज़ किया इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है बीजीएमआई और इस गेम को मैं रन किया हूँ स्मूथ ग्राफिक्स के ऊपर और मैंने फ्रेम रेट को सेट कर दिया था नाइनटी एफपीएस पर। और इस गेम में हमें स्टार्टिंग में ही नाइनटी एफपीएस देखने को मिल रहा है और नीचे उतरने के बाद हमें सत्तर से अस्सी एफपीएस देखने को मिल रहा है। और उसी के थोड़ी देर बाद हमारी बीजीएमआई की आईडी बैन कर दी जाती है। और आप लोग भी अपने बीजीएमआई की मेन आईडी एमुलेटर में लॉगिन मत करना, वरना आप लोग का भी आईडी बैन हो सकता है। और ये मेरी गेस्ट आईडी थी, इसलिए मेरे को ज़्यादा दुख नहीं हुआ। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है माइनक्राफ्ट और मैंने माइनक्राफ्ट के अंदर आरटीएक्स वाले शेडर्स लगा के रखे हैं और तभी आपको रियल परफॉर्मेंस पता चलेगा। और यार आरटीएक्स वाले शेडर्स लगने के बावजूद भी हमें हंड्रेड प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल भी आपको लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। एकदम स्मूथ गेम प्ले है। अगर इसके अंदर सोलह जीबी रैम होता तो हमें और भी ज़्यादा एफपीएस देखने को मिलते। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ, वो है लास्ट ऑफ़ अस और ये एक बहुत ज़्यादा ग्राफिकल डिमांडिंग गेम है। अच्छे से अच्छे पीछे की टट्टी निकल जाती है इस गेम को रन करने में। तो इस गेम को मैंने रन किया था टेन रिजोल्यूशन पर। वही बात करो इसको मैं कौन से ग्राफिक्स के ऊपर रन किया था तो इसको मैंने रन किया था मीडियम और हाई सेटिंग के मिक्सचर पर। और इस गेम ने मेरे ग्राफिक कार्ड का पूरे वी को कंज्यूम कर लिया था मतलब पूरे छह जीबी को कवर कर लिया था। अगर आपको आज के टाइम में गेम को हाई सेटिंग पर खेलना है तो आप मिनिमम एट जीबी वी वाला ग्राफिक कार्ड बाय करना।
और इसलिए मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप R T twenty sixty super जैसा ग्राफिक कार्ड बाय करो, क्योंकि इसके अंदर आपको एट जीबी वी रैम का ऑप्शन मिलता है। तो इस गेम के अंदर हमें सिक्सटी प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं और लैग या फिर स्टटर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रहा है। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला वो भी बहुत ज्यादा ग्राफिकल डिमांडिंग गेम होने वाला है। तो वो गेम है रेड डेड रिडेम्पशन 2। तो इस गेम को मैं रन किया था टेन एटी रिजोल्यूशन पर और मैंने प्रीसेट को कर दिया था क्वालिटी पर, मतलब अल्ट्रा और हाई सेटिंग के मिक्सचर पर। तो इस गेम के अंदर हमें सत्तर से अस्सी एफपीएस देखने को मिल रहा है, वो भी अल्ट्रा सेटिंग होने के बावजूद। और यार इस गेम के ग्राफिक्स यार एकदम चुम्मेश्वरी है और इस गेम के अंदर आपको बिल्कुल लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल स्मूथ गेम प्ले है। अगर मैं इस पीसी के अंदर सिक्सटीन जीबी रैम यूज करता तो हमें और भी ज्यादा एफपीएस देखने को मिलते हैं। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला हूँ वो है वैलोरेंट और इस गेम को मैंने रन किया है हाई सेटिंग के ऊपर, आप लोग यहाँ पर सेटिंग देख सकते हो। और इस गेम के अंदर हमें दो सौ तीन सौ एफपीएस आराम से देखने को मिल रहे हैं। अगर आप इस पीसी को और वैलोरेंट की लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। बिल्कुल भी आपको इस गेम के अंदर लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा, बहुत ही स्मूथ गेम प्ले है। तो जो नेक्स्ट गेम मैं रन करने वाला वो आप सभी का फेवरेट गेम होने वाला है, इवन मेरा भी फेवरेट गेम है, तो वो गेम है जी टी फाइव। तो इस गेम को मैं रन करने वाला हूँ ten eighty very high setting पर, तो आप लोग सारे सेटिंग्स को देख सकते हो। और इस गेम के स्टार्टिंग में ही हमें हंड्रेड प्लस एफपीएस देखने को मिल रहे हैं और इस गेम का गेम प्ले बहुत ज्यादा स्मूथ है, एक भी बूंद आपको लैग या फिर स्टटर देखने को नहीं मिलेगा। सोचो वेरी हाई सेटिंग पे इतना ज्यादा एफपीएस मिल रहा है, अगर मैं इसको हाई सेटिंग पे कर दूं तब तो हमें डेढ़ सौ एफपीएस तक आराम से मिल जाएंगे। तो यहाँ पर हमारे पीसी का गेमिंग टेस्ट कंप्लीट होता है, लेकिन वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ। अगर आप इस पीसी के ऊपर तीन से चार हजार रुपये एक्स्ट्रा और खर्च कर सकते हो तो आप I three twelve one hundred F वाला प्रोसेसर ना बाय करके आप बाय करना I five twelve four hundred F, क्योंकि उस प्रोसेसर के अंदर आपको छह और बारह थ्रेड देखने को मिलेगा और I five twelve four hundred F आपको ज्यादा परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। सो होप करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक मेरे वीडियो को लाइक ना लाइक कर लो और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ना सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इसी तरीके से इंटरेस्टिंग कंटेंट लाता रहता हूँ। अगर आपको फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं एक्टिव रहता हूँ। तब तक के लिए टाटा गुड बाय, मिलते हैं और किसी वीडियो के साथ।